तो आप लोग जैसे यूपीआई से किसी को भी पेमेंट करने के लिए जाते हो, आपको इस प्रकार की प्रॉब्लम यदि फेस करने को मिल रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व करना है आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है UPI issue and your bank. तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग यूपीआई से किसी को भी व्यक्ति को गाइस यहाँ पे पेमेंट नहीं कर पा रहे हो, लेकिन आपको क्या करना है, आज की इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है, जिससे कि आपकी प्रॉब्लम जो आ रही फिक्स आउट हो जाएगी एंड सोल्व हो जाएगी। आप लोग सामने वाले व्यक्ति को यूपीआई से पेमेंट कर पाओ। तो प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए सबसे पहले दोस्तों आपको आना है अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे। मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे आने के बाद में जो आपका दोस्तों यहाँ पे phonepe हो गया, जैसे कि एक एग्जांपल के लिए दोस्तों आपका phonepe है, इसी में आपको प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। प्रॉब्लम सोल्व करने के लिए आप सभी दोस्तों क्या करना है वो चीज़ जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक्चुअली क्या है ये दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम है, आज ही के दिन आई, करीब एक दो घंटे हो गए तब से आपको देखने को मिल रही। सोल्व करने के लिए phonepe वाले बटन पे क्लिक करना है, ऐप इन्फॉर्मेशन में आना है एंड आपको यहाँ से एक बार फोर्स स्टॉप करना है। और दोस्तों आपको बताते चलें ये प्रॉब्लम कब आ रही है, जब आप लोग किसी को पेमेंट कर रहे हो, सामने वाले व्यक्ति को वैसे आप लोग अपना बैलेंस चेक करते हो तो सारा कुछ ठीक ठाक दिख रहा है, फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रही तो यहाँ से आपको एक बार फोर्स स्टॉप करना है। एंड फोर्स स्टॉप करने के बाद में आपको यहाँ से कट मारना है दोस्तों। फिर आपको ऑफिशियली प्ले स्टोर ओपन करना है, आपको यहाँ पे सर्च बार में सर्च करना है phonepe। phonepe सर्च करने के बाद में आप जो भी आप लोग phonepe यूज़ कर रहे हो या फिर पे, पेटीएम वगैरह यूज़ कर रहे हो तो आपको यूपीआई से ही पेमेंट करने में वो प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको अपने उसी एप्लीकेशन को सक्सेसफुली अपडेट करना है। एप्लीकेशन को अपडेट करने के बाद में आपका काम है दोस्तों कंप्लीट हो जाएगा। और दोस्तों मैं एक चीज़ आपको दिखाऊंगा, इस टाइम पे जैसे ही मैंने सर्च किया server down, server down search कर, और इस टाइम पे दोस्तों जो आप लोग ग्राफ देख सकते हो, ये लकीर आप लोग देख सकते हो, ये इस तरह से ऊपर की तरफ उठ चुकी है। मतलब यहाँ पे जो सर्वर है डाउन हुआ है किसी बैंक का जिसमें आप लोग आपका अकाउंट हो। ओके, आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है आपकी अकाउंट कौन सी बैंक में है, इससे ये मेरे को पता चलेगा कि ये सभी बैंक में प्रॉब्लम आ रही है या फिर दोस्तों यहाँ पे ओनली एक ही दो बैंक में आ रही है ना। तो दोस्तों यहाँ पे इस टाइम पे सर्वर फुल्ली तरीके से डाउन हो, आपको क्या करना है, अगर पेमेंट में लेन देन में कोई इशू आ रहा है तो उसके लिए दोस्तों आपको वेट करना है। वेट करने के बाद में आपकी जो प्रॉब्लम आ रही है ना वो प्रॉपर सोल्व हो जाएगी, फिक्स आउट हो जाएगी। और आप लोग किसी भी व्यक्ति को दोस्तों यहाँ पे फ़ोन से वैसे वैसे यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट कर पाओगे, यूपीआई की मदद से लेन देन कर पाओगे। ओके, आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी, आपको परेशान नहीं होना है। सो I hope सभी लोग समझ चुके हो। बाकी मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए thanks for watching.